जी हाँ दोस्तों काले चश्मे के अंदर लाल लाल आंखे मलाइका अरोडा का ये वीडियो आपको रुला देगा आगे हम आपको वीडियो दिखाने वाले हैं जिसमें अरहान किस प्रकार से अपनी मा और अपनी नानी को संभालते हुए नजर आ रही है दरसल संसकार होने के बाद पिता के संसकार करने के बाद जो है मलाइका अरोडा अपने घर वापस आई जहां पर वो खूब रोई अपने मा के गले लग खूब रोई अपने पिता को याद कर अपने पिता की आखरी बात को याद कर जी हाँ, सोसाइड से पहले अनिल महता ने अपनी बेटी मलाइका अरोडा और अमरीता अरोडा से बाचित की थी फोन के जरिये, फोन कॉल पर क्या बाते हुई हम आपको बताते हैं, दरशल आपको बता दे अनिल महता अपने बीमारी से काफी ज़दा परेशान थे और कुछ ऐसी बाते थी, जो उन्हें अंदर ही अंदर खाए जा रही थी, जिसकी वज़ए से उन्होंने फोन किया, सोसाइड से पहले, छट से कुदने से पहले, उपने बेटी से बात्चित की उन्होंने बात्चित में साफ तोर पे कहा, कि मैं बहुत ज़दा बीमार महसूस कर रहा उसके बात कोई बात नहीं की, अनिल महता ने अपनी बेटियो से, उसके बात सुबह 9 बजे बुद्बार को, यानि कि कल सुबह 9 बजे 11 सितंबर को जो है, उन्होंने सोसाइड कर लिया, वो आखरी बात जो मलाइका अरोडा और अमरीता अरोडा से उन्होंने की, उस वक्त मलाइका अरोडा जो थी, वो पूने में थी, जैसी उनको अपने पिता की आत्मत्या की ख़बर सामने मिली, उसी वक्त वो रवाना हो गई मुंबई के लिए, और अपनी पिता के घर जो है, वो आई, और इस तरह से अपने पिता को देखना पड़ा, आपको बता दे, इस व पोटानी बागी हैं अभी, पुलिस पुरी तरह से चानबिन में लगी हुई है, वहीं आपको बता दे, मलाइका अरोडा के माता पिता, दोनों ही डिवोस ले चुके थे, और दोनों ही अलग रह रहे थे, अलग-अलग फ्लैट के अंदर, लेकिन दोनों की बातचित होती थ जब पिता विमार होते थे या हुस्प्रिलाइज होते थे तो मलाइका और उनकी माता जी दोनों ही जो हैं मिलकर देखरे करते थे अनिल महता की, लेकिन आपको बता दे, अंदर ये अंदर चिंता सताय जा रहे थे, अनिल महता को किसी बात को लेकर, जो उन्होंने अपनी ब प्रोड़ा के पूरे परिवार पर दुखो का पहार तोट पड़ा है। फिल आपको क्या लगता है? अनिल महता ने जो है छस से कुद कर क्यों अपनी जान दे दी? क्यों उन्होंने सुसाइड कर लिया? क्या हो सकता है रिजन इसके पीछे? जो भी आपको लगता है जरूर कमे इंट्रिक्शन के जड़े लेकर वेक्ट कीजिएगा।